वो नेता जो अपनी ही सरकार के खिलाफ बोलने का दम रखता है, वो नेता जो हमेशा चर्चा में या तो अपनी विवादित भाषा की वजह से रहा या फिर कम वोटों के अंतर से जीतने के कारण रहा है। आज के सियासी सफर में bengu vidhansbha सीट से कांग्रेस विधायक rajendra singh bidhuri के राजनीतिक सफर की बात करेंगे। साल 2008 का वो साल जिसमें सियासी गणित के हिसाब से कांग्रेस राजस्थान में सरकार बनाने जा रही थी, वो साल जिसमें सीपी जोशी और अशोक गहलोत के बीच मुख्यमंत्री बनने को लेकर तकरार थी कि आखिर कांग्रेस सत्ता में आई तो कांग्रेस की तरफ से राजस्थान में मुख्यमंत्री कौन होगा। चित्तौड़गढ़ जिले की bengu vidhansbha सीट का सियासी पारा गरम था। गरम इसलिए क्योंकि भाजपा के पूर्व मंत्री चुन्नीलाल धाकड़ का मुकाबला इस बार कांग्रेस का नया खिलाड़ी rajendra singh bidhuri करने जा रहा था। इस चुनाव को बिधूड़ी ने करीब 600 वोटों के अंतर से जीत लिया और पहली बार राजस्थान विधानसभा की दहलीज पर पहुंच गए। यह rajendra singh bidhuri का पहला चुनाव था और पहला ही चुनाव जीत लिया, मतलब राजनीति में धमाकेदार एंट्री। अब साल 2013 का आता है। ये वो साल जब समूचे हिंदुस्तान में मोदी लहर चरम पर थी। मोदी लहर के आगे किसी का भी टिक पाना इतना आसान नहीं था। भाजपा ने इस बार bengu vidhansbha सीट पर चुन्नीलाल धाकड़ की जगह सुरेश धाकड़ को उम्मीदवार बनाया और कांग्रेस की तरफ से दो नेता rajendra singh bidhuri और जितेंद्र सिंह राठौड़ दावेदारी कर रहे थे, लेकिन कांग्रेस ने फिर से बिधूड़ी को उम्मीदवार बना दिया और दूसरी तरफ जितेंद्र सिंह राठौड़ कांग्रेस से बेवफाई कर निर्दलीय चुनावी मैदान में उतर गए। चुनाव हुए और जब परिणाम आए तो यह चुनाव राजेंद्र बिधूड़ी भाजपा के सुरेश धाकड़ से करीब 21,000 वोटों के अंतर से हार गए। कांग्रेस के बागी रहे जितेंद्र सिंह राठौड़ महज 19,000 वोटों में सिमट कर रह गए। अब बारी 2018 विधानसभा चुनाव की।
राजस्थान के सियासी गणित के हिसाब से माहौल कांग्रेस के पक्ष में है। कांग्रेस की तरफ से rajendra singh bidhuri चुनावी मैदान में है तो भाजपा की तरफ से सुरेश धाकड़ ने चुनावी मैदान में ताल ठोक दी है। जोरों शोरों से चुनाव प्रचार हुआ, दोनों तरफ से खूब वादे होते हैं। चुनाव का दिन आता है, उत्साह के साथ मतदान होता है और जब नतीजे आते हैं तो यह चुनाव rajendra singh bidhuri करीब 1600 वोटों के अंतर से जीत जाते हैं। बिधूड़ी के पूरे सियासी सफर में रोचक बात यह है कि बिधूड़ी हर चुनाव में बेहद कम वोटों के अंतर से जीतते आ रहे हैं।